ओम शांति। आज है सत्रह मई तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की मीठी मीठी साकार मुरली के मुख्य आठ पॉइंट्स। तो आज बाबा समझाते पहला पॉइंट, बाबा ने कहा कि तुम बच्चे हो संतुष्ट मणिया। कौन है हम सब? संतुष्ट मणिया। बाबा हमको ये स्वमान देते, वरदान देते। तो संतुष्ट मणि होगी कैसे? बाबा कहते संतुष्ट मणि ऐसी होगी, उनकी वृत्ति, उनकी दृष्टि, उनकी कृति में संतुष्टता समाई हुई होगी। उनकी दृष्टि में भी, उनकी वृत्ति में भी और कृति में भी। क्योंकि जैसे हमारी वृत्ति होगी संतुष्ट हैं, भरपूर हैं, वही हमारी दृष्टि द्वारा बाहर अनुभव होगा, वही हमारे कर्मों में आएगा, है ना? और ऐसी आत्माओं के संकल्प भी बहुत श्रेष्ठ होंगे, बोल भी बहुत श्रेष्ठ होंगे, और जब वो संगठन में रहेगी, संबंध संपर्क में आएगी, तो भी संतुष्टता की वाइब्रेशन फैलाएगी। तो फिर ऐसी आत्माओं पर बाप दादा भी गोल्डन पुष्पों की वर्षा करेंगे। मतलब ऐसा उनको अनुभव होगा जैसे कि बाप दादा की हम छत्र छाया के नीचे पल रहे हैं, क्योंकि बाबा हमसे संतुष्ट हैं। फिर ऐसी आत्माएं बाप दादा के गले का हार बनती हैं, माना अति प्रिय बनती हैं। फिर ऐसी आत्माएं राज्याधिकारी भी बनती हैं और भक्ति में सिमरण योग्य माला के दाने में भी पिरोई जाती हैं। तो देखो अभी हमको क्या बनना है, संतुष्ट मणि। तो अपने आप को सभी चेक करेंगे कि हम कितना अपने जीवन में संतुष्ट रहते हैं, चाहे कैसी भी परिस्थितियां हो। हम हमेशा कह देते ना, ये परिस्थिति है, ये है, ये है, इसलिए मैं असंतुष्ट हूँ। वैसे तो मैं संतुष्ट रहती हूँ, परिस्थितियों के कारण मैं असंतुष्ट हूँ। लेकिन बाबा ने स्पष्ट कहा है कि मुझे कोई बहाना नहीं सुनना है, कोई कारण नहीं सुनना है, कारण का निवारण करो। ठीक है, कारण का निवारण करेंगे, संतुष्ट रहेंगे, तभी संतुष्ट मणि हम कहलाएंगे। दूसरा पॉइंट, बाबा कहते नेगेटिव और वेस्ट को समाप्त कर दो। क्या करना है? नेगेटिव और वेस्ट। पूरा दिन में देखेंगे कितना नेगेटिविटी हमारे अंदर अभी तक काम कर रही है और हमारा वेस्ट समय भी जाता है, संकल्प, बोल, कर्म।
वो भी वेस्ट होता है तो उसको हम समाप्त करें यदि तो हम मेहनत से मुक्त हो जाएंगे, क्योंकि सारी मेहनत किसी में है, वेस्ट और नेगेटिव को ख़त्म करने में। एक दिन हम अनुभव करें इस बात को, सुबह से संकल्प करें कि आज हमने ना नेगेटिव सोचना है, ना बोलना है, वेस्ट ना सोचना है और ना बोलना है। तो शाम को आप देखना स्थिति बहुत हाईएस्ट होगी। बाप समान स्थिति कैसे बनेगी हमारी? जब ये छोटे छोटे प्रिकॉशंस हम दिन में करेंगे ना, फिर ऑटोमेटिक हमारी स्थिति बहुत ऊंची बनती जाएगी। एक एक बात को पकड़ेंगे, ऐसा नहीं कि सारी बातों को आज ही हमने धारण करना है, वन बाय वन धीरे धीरे स्टेप चढ़ते चढ़ते हम परफेक्ट बन जाएंगे। और तीसरा पॉइंट है, बाबा ने कहा कि अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करना है तो सदा याद रखो कि हम कौन हैं, पुरुषोत्तम संगम युगी आत्माएं। क्या याद रखना है? हम हैं पुरुषोत्तम संगम युगी आत्माएं और हमें भगवान पढ़ाते हैं और राजाओं का राजा बनाने के लिए पढ़ाते हैं, ठीक है। और ये भी अंदर में खुशी हो कि हम अभी सृष्टि की आदि मध्यांत को भी जान गए, ठीक है। चौथा पॉइंट है, बाबा कहते मुझे बच्चे बहुत प्रिय लगते हैं, है ना। बाबा कहते इसलिए ही मैं हर ज्ञान का राज बच्चों के सामने ही खोलता हूँ, क्योंकि तुम्हारी बुद्धि में ही बैठता है ना, तो बच्चों से ही बात करता हूँ। और बच्चों का काम है बाहर वालों को जाकर पढ़ाना। तो बाबा कहते कोई तो ऐसी आत्मा होती हैं झट समझ जाती हैं बाबा की बातों को, कोई थोड़ा समझ कर चले जाते हैं, आएंगे सात दिन का कोर्स करेंगे और फिर छुट्टी। फिर जब देखेंगे बाद में कि यहाँ पर बहुत जाते हैं, वृद्धि को पा रही है ये संस्था, फिर देख कर आएंगे। लेकिन तब तक पुरुषार्थ बहुत पीछे जा चुका होगा, कमाई में उनके घाटा पड़ चुका होगा। तो बाबा कहते आना तो है ही ना, हट्टी तो एक ही है, क्योंकि बाबा के सिवाय गति सदगति तो कोई कर ही नहीं सकता, और बाबा की याद के बिना भी कर्म भी विनाश नहीं हो सकते। और बाबा ही पूरी सृष्टि के गति सदगति दाता हैं, चाहे साधु संत महात्मा कोई भी हैं, सभी को बाबा के दर पर आना ही है। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए, क्योंकि अभी हम पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बने हैं।
तो इसलिए बहुत खुशी और नशे में रहो। और आप बच्चों की खुशी के लिए ही गायन है कि अति इंद्रिय सुख पूछना हो तो गोपी वल्लभ के गोप गोपियों से पूछो, है ना। बाबा कहते किसी को बहुत फायदा होता है ना तो खुश होते हैं ना, लेकिन तुम बच्चों जैसा फायदा तो किसी को भी नहीं है। तुमको तो हंड्रेड परसेंट खुशी मिली है और तुमने जो भी किया तन मन धन तुम जो भी यज्ञ में लगाते हो उसका तुमको फल 21 जन्मों के लिए मिलता है। भक्ति मार्ग में बाबा कहते कोई हॉस्पिटल खोलता है तो एक जन्म के लिए हेल्थ मिल जाती है, धर्मशाला खोलता है चलो उसको अच्छा घर अगले जन्म में मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर बाबा कह रहे हैं तुम 21 जन्मों के लिए माला माल बन जाते हो। पांचवा पॉइंट है, बाबा कहते अब तुम बच्चे जान गए हो कि हम बिल्कुल बैगर बन गए हैं। बैगर माना हमने बाबा के हवाले अपना सब कुछ कर दिया, तन मन धन सब कुछ तेरा बाबा, तेरा तुझको अर्पण। तो बाबा कहते सब तो एक जैसा बैगर नहीं बन पाते, कोई कोई बैगर बन पाते हैं, माना कोई कोई ही इतनी समर्पणता कर पाते हैं। तो पूरा बैगर बनना चाहिए। गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है, लेकिन आसक्ति से नहीं, सिर्फ तोड़ निभाने के लिए निश्चय बुद्धि होकर रहना है। बाबा को सब कुछ दे दिया तो हम ट्रस्टी है। तो सबसे नंबर वन बैगर इसमें बाबा कहते कौन बना? ब्रह्मा बाबा, नंबर वन बैगर। जब सब कुछ ईश्वरीय सेवा में लगा दिया तो शिव बाबा को सब सौंपने के बाद बाबा को संकल्प भी नहीं चला। तो नंबर वन जो ट्रस्टी है, नंबर वन जो बैगर है, वो है ब्रह्मा बाबा। इसीलिए बाबा कहते ब्रह्मा बाबा का जो प्राप्ति है वो भी बहुत ऊंची है, क्योंकि बाबा ने त्याग का भी त्याग किया है। छठा पॉइंट है, बाबा कहते अब वापस घर जाना है, इसलिए इस शरीर के भान को भी भूलते जाओ, इसे भूल जाओ, अशरीरी बन जाओ। और अशरीरी बनने की दिन में कई बार प्रैक्टिस करो, एक रस अपनी स्थिति बनाओ। देह से न्यारा होने का अभ्यास करना बहुत जरूरी है। जब देह से न्यारा होंगे तभी तुम्हें शांति धाम और सुख धाम याद आएगा। सातवां पॉइंट है, तुम बच्चों के पुरुषार्थ की मंजिल क्या है? तो क्या मंजिल है हमारी? बाबा कहते आप मुए मर गई दुनिया। माना जब हम आत्माएं सबसे डिटैच हो जाती हैं, हमारा औरों की तरफ मोहवश संकल्प जाना बंद हो जाता है तो दूसरी आत्माएं भी हमारे बारे में नहीं सोचती हैं। जब तक हम सोचते हैं तब तक उनको खींच पड़ती है, कशिश होती है। जब हम सबसे डिटैच हो जाते हैं तो उनको हमारे प्रति जो कशिश है, याद आना सो भी बंद हो जाता है। इसलिए बाबा कहते आप मुए मर गई दुनिया। शरीर से भी ममत्व टूट जाना चाहिए। आत्मा हूँ, अशरीरी हूँ, बस हमको वापस जाना है। अभी बैगर टू प्रिंस बनना है, फ़कीर से अमीर बनना है, है ना। तो बस ये अंदर में लगन, ये तात लगी रहे। जब ये तात अंदर में लगी रहेगी, देहभान से हम न्यारे होते जाएंगे, तो यही हमारी असली पुरुषार्थ की मंजिल है। आठवां पॉइंट है, बाबा कहते अब तुम बच्चों को इस छी छी दुनिया में लौटना ही नहीं है। अभी तुम जाते हो अमरलोक, माना स्वर्ग, देवी देवताओं की दुनिया में, जहाँ पर पवित्रता, सुख, शांति अथाह है, मांगने की जरूरत नहीं है। इसलिए तुम बच्चों को इस दुनिया में अब बुद्धि नहीं लगानी है। ये ईश्वरीय यूनिवर्सिटी है, यहाँ बहुत ध्यान से पढ़ना है और ऊंच पद पाना है, क्योंकि बाबा तुमको राजाओं का राजा बनाने के लिए पढ़ा रहे हैं। ओम शांति।